नमस्तार फादियों समस्त का ये सत्र अच्यन्त महत्वपुण है तेश आजहादी के अमरित महोत्षव मना रहा है हिंदुस्तान में चारों दिशाओं में से इस आजहादी के अमरित महोत्षव के निमित रचनात्मत सकारात्मत जन हित के लिए दाष्ट हित के लिए सामान ये नागरिक अनेक कारकम कर रहे हैं कदम उठा रहे हैं और आजहादी के दिवानों ने जो सपने देखे थे उन सपनों को पूरा करने के लिए सामान ये नागरिक भी इस देश का अपना कोईन कोई दाईत्व निभाने का प्रयास कर रहा है ये खबरें ये अपने आप में खारत के उजबल भविश्य के लिए शुप संकेत है कल हमने देखा है पिछले दिनों सम्विधान दिवस भी नए संकल्प के साथ सम्विधान के स्पिरिट को चरितार करने के लिए हर किसी के दाईत्व के समन्द में पूरे देश ने एक संकल्प किया है इन सब के परिपेख्ष में हम चाहेंगे तेश भी चाहेगा तेश का हर सामान नागरिक चाहेगा कि भारत का संसत का ये सत्र और आगे ने वाने आज़ाले भी सत्र आधादी के दिवानों की जो भावनाएं थी जो स्पिरिट था आधादी के अमरुत महुत्व का जो स्पिरिट है उस्पिरिट के अनुकूल संसद भी देश हित में चर्चाएं करे देश की प्रगति के लिए रास्ते खोजे देश की प्रगति के लिए नए उपाएं खोजे अर इसके लिए यह सत्र बहुत ही विचारों की सम्रुद्धि वाला दूरगामी प्रभाव पैदा करने वाले सकारात्पव निर्णों वाला बने मैं आशा करता हूँ कि भविश्य में संसद को कैसा चलाया कितना अच्छा कॉंट्रुबिशन किया उस तराजू पे तोला जाए नकी किसने कितना जोर लगा करके संसाद के सत्र को रोक दिया ये मांधन नहीं हो सकता है मांधन ये होगा कि संसद में कितने घंटे काम हुआ कितना सकारातप काम हुआ हम चाहते हैं सरकार हर विशे पर चर्चा करने ली तयार है खुली चर्चा करने के लिए चाया है सरकार हर सवाल का जवाब देने के लिए तया है और आजहाजी के अमरुत महुत्सव में हम ये भी चाहेंगे कि संसद में सवाल भी हो संसद में शान्ती भी हो हम चाहते हैं संसद में सरकार के ख़लाप सरकार की नीतियों के ख़लाप जितनी आवाज प्रकर होनी चाहिए हो लेकिन संसद की गरीमा स्पीकर की गरीमा चैर की गरीमा इस सब के विशह में हम वो अशरन करें जो आने वाले दिनों में देश की उवा पीडियों को काम आए पिछले सत्र के बाद कोरोना की विकट परिस्थिती में भी देश ने सौ करोड से अधीक डोजीच कोरोना वैक्सिन और अब हम देश सो करोड की तरब तेजी से आगे बढ़ रहे हैं नए वेरियन की खबरें भी हमें और सतर करती हैं और सजग करती हैं मैं साउसत के सभी साथियों को भी सतर करहने के लिए प्रार्षना करता हूं आप सभी साथियों को भी सतर करहने के लिए प्रार्षना करता हूं क्योंकि आप सब का उत्तम स्वात देश स्वास्यों का उत्कम स्वास ऐसी संकट की घड़ी में हमारी प्रास्पिक्ता है देश के 80 करोर से अधिक नागरिकों को इस कोरोना काल के संकट के में और अधिक तकलिफ नहों इसलिए प्रधान मंत्री गरीप पिल्यान योजना से अनाच मुप्त में देने की योजना चल रही है अब इसे मार्च 2022 तक समय आगे कर दिया गया है करीब दो लाग साथ हजा करोड रुपी है की लागत से 80 करोड से अधिक देश वासियों को करीब के घर का चूला जलता रहे इसकी चिंता की गई है मैं आशा करता हूँ इस सत्र में देश वीत के निरने हम तेजी से करें मिल जुल करके करें सामान मानुई की आशा अपेक्षाओं को पूर्ण करने वाले करें ऐसी मेरी अपेक्षा है बहुत बहुत धन्यवाद